आज के वीडियो में हम देखेंगे पॉकेट वाले प्लाजो की मियानी के साथ कटिंग और stitching. तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। प्लाजो की लेंथ है थर्टी नाइन और हिप साइज़ है फोर्टी टू। प्लाजो बनाने के लिए मैंने यहाँ पर डेढ़ मीटर कपड़े को फोर फोल्ड करके लिया है। पॉकेट वाला प्लाजो बना रहे हैं तो कोई भी साइड से आसन का माप डाल सकते हैं। कपड़े का पन्ना है फोर्टी इंच। नीचे के साइड से कट वर्क है तो एक्स्ट्रा कपड़ा फोल्डिंग के लिए रखने की ज़रूरत नहीं है। कपड़े का पन्ना है फोर्टी इंच और प्लाजो की लेंथ है थर्टी नाइन, इसलिए ऊपर के साइड से दो इंच की पट्टी लगाएंगे इलास्टिक के लिए। अभी हम थर्टी नाइन पर मार्क करते हैं। चौड़ाई में इसको पंद्रह इंच लिया है। सभी मार्क पर स्केल से लाइन खींच लेते हैं। अब लेंगे कमर और आसन का माप। पहले हम कमर का माप देखते हैं। हमारी हिप साइज़ है फोर्टी टू, उसमें छः इंच लूजिंग का इसे फोर्टी एट, उसका चौथा भाग लेंगे बारह इंच और आधा इंच लेंगे सिलाई मार्जिन। इस तरह साढ़े बारह इंच पर एक निशान लगाएंगे। आसन के लिए हिप साइज़ का तीसरा हिस्सा लिया जाता है। फोर्टी टू का तीसरा भाग फोर्टीन, तो नीचे के साइड से फोर्टीन इंच पर एक और निशान लगा लेंगे और दोनों निशानों को लाइन से जोड़ देते हैं और सामने भी एक लाइन खींच लेंगे। दोनों लाइनों के बीच में इस तरह आसन की गोलाई देंगे। अब लेंगे थाई का माप। थाई का माप भी हिप साइज का तीसरा भाग ही लेते हैं। यहाँ पर भी हम फोर्टीन इंच पर एक निशान लगा लेते हैं। अब नीचे बॉटम के लिए मैं तेरह इंच पर निशान लगा रही हूँ। आप आपके हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब दोनों निशानों को इस तरह गोलाई देते हुए जोड़ देते हैं और अब कर लेते हैं इसकी कटिंग। पहले हम ऊपर की कटिंग कर लेते हैं और अब नीचे की नीचे तक कर लेते हैं इसकी कटिंग। इसी तरह अस्तर की भी कटिंग कर लेंगे। अस्तर की लेंथ एक इंच कम लेंगे। पॉकेट बनाना है तो दूसरे साइड के बंद भाग को कट कर लेते हैं। पॉकेट बनाने के लिए फोर फोल्ड कपड़े पर आपका इस तरह लेफ्ट हैंड रख दीजिए। हाथ को इस तरह ड्रॉ कर लीजिए, पॉकेट का शेप तैयार हो जाएगा। अब कर लेते हैं इसकी कटिंग। कट करने के बाद इस तरह हमारे पास पॉकेट के चार पार्ट तैयार हो जाएंगे। अब इसको भी अस्तर लगा लेते हैं। यानी बनाने के लिए फोर फोल्ड कपड़ा लेंगे, जिसकी चौड़ाई लेंगे साढ़े तीन इंच और लंबाई लेंगे सात इंच। दोनों को इस तरह तिरछा जोड़ देंगे और इसकी कर लेंगे कटिंग।
नीचे के साइड से थोड़ी गोलाई में कट कर लेंगे। इस तरह दो मियानी हमारी तैयार हो जाएंगी। इसको भी अस्तर लगाएंगे। प्लाजो के दोनों पार्ट को अस्तर लगा लेंगे। मैंने यहाँ पर दोनों पार्ट को अस्तर लगा लिया है, साथ में पॉकेट और मियानी को भी अस्तर लगा लिया है। अभी आसन के कॉर्नर को पहले मियानी जोड़ेंगे। मियानी का चौड़ा वाला भाग इस तरह आसन के कॉर्नर पर नीचे के साइड से रख देंगे और सिलाई लगा लेंगे और दूसरे भी साइड में इसी तरह सिलाई लगा लेंगे और ऊपर भी सिलाई लगा लेंगे। इसी तरह दूसरे वाले मियानी को भी जोड़ लेंगे। मैंने यहाँ पर दोनों साइड से मियानी को जोड़ दिया है। अब अंदर के साइड से सिलाई डाल के इस तरह ऊपर से भी और एक सिलाई लगा लेंगे। प्लाजो में मियानी लगाने से प्लाजो की बीच वाली सिलाई पक्की हो जाती है। पॉकेट अटैच करेंगे। इस तरह एक के ऊपर एक उल्टे साइड से रखेंगे और कमर की तरफ से पाँच इंच पर एक निशान लगा लेते हैं। दोनों भी इस पे पाँच इंच पर निशान लगा लेते हैं। अब इस तरह पाँच इंच के नीचे पॉकेट का कपड़ा रख देंगे। दूसरे साइड से भी पाँच इंच के नीचे इस तरह पॉकेट का कपड़ा रख देंगे। दोनों भी पॉकेट के कपड़े इस तरह जोड़ लेते हैं। दोनों पॉकेट को एक के ऊपर एक रख देंगे। ऊपर से यहाँ तक सिलाई लेंगे और यहाँ पर घुमा के इस तरह सिलाई लेंगे। यहाँ तक नीचे तक सिलाई लगा लेंगे। सिर्फ इतने भाग पर सिलाई नहीं लेना है। आप देख सकते हैं हमारा पॉकेट तैयार हो गया है। इस तरह का हमारा पॉकेट तैयार हो जाएगा। आप इसमें कुछ मोबाइल या फिर कुछ भी रख सकते हैं। अभी हम कमर के साइड की पट्टी को ज्वाइन करते हैं। मैंने यहाँ पर दो इंच की पट्टी ली है। पट्टी को ऊपर के साइड से इस तरह ज्वाइन कर लेंगे और फिर पलट के सिलाई लगा लेते हैं। सेम तरीके से मैंने दूसरे साइड का पॉकेट भी जोड़ लिया है और नीचे तक सिलाई लगा ली है। अब बीच में से यहाँ से पूरी सिलाई लगा लूँगी। यहाँ पर दोनों मियानी मैंने जोड़ ली है। अब दोनों मियानी को एक के ऊपर एक रख के यहाँ पर भी सिलाई लगा लेते हैं और अब दूसरे पाव की नीचे तक सिलाई लगा लेंगे इस तरह। और एक बार सिलाई लगा के सिलाई को पक्का कर लेते हैं। सिलाई को पक्का कर लिया है। अब कमर की पट्टी को इस तरह फोल्ड करेंगे। कमर के पट्टी को इलास्टिक के हिसाब से फोल्ड करेंगे। इस तरह इलास्टिक रख देंगे और इसको फोल्ड करेंगे। चार इंच छोड़ के पूरी सिलाई लगा लेते हैं। कमर का माप छत्तीस इंच है तो छः इंच इलास्टिक हम कम लेंगे, तीस इंच ही इलास्टिक लेंगे। इलास्टिक को इस तरह सेफ्टी पिन में डाल के जहाँ पर सिलाई नहीं ली थी वहाँ से पूरे नेफे में सरकाते हुए डालना है। दूसरे साइड तक इलास्टिक को डालना है और इस तरह दूसरे साइड से इलास्टिक को निकाल लेंगे। इलास्टिक के दोनों कॉर्नर को एक के ऊपर एक रख के पक्की सिलाई दो तीन बार लगा लेंगे।
यहाँ पे इलास्टिक को घुमा के दो तीन बार अच्छे से पक्की सिलाई लगा लेना है। मैंने यहाँ पर सिलाई लगा ली है। इलास्टिक को पूरा डाल देंगे कमर के साइड में। जो चार इंच पर हमने सिलाई नहीं ली थी, पहले वो सिलाई ले लेते हैं। और अब इस तरह इलास्टिक को खींच के सब तरफ सेम कर लेते हैं। बीच में से एक सिलाई लगा लेंगे तो इलास्टिक इधर उधर सरकेगा नहीं। तो फ्रेंड्स, हमारा प्लाजो तैयार है। आपको इसकी कटिंग और stitching कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और दोस्तों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा।
सब्सक्राइब करें Simple Fashion Sakhee को और साथ में बेल बटन को भी दबाइए ताकि मेरे सारे वीडियो आप तक पहुंच सके।